हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे Dr. Darbesh के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं Dr. Darbesh आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital. दोस्तों, अगर हमारी पेट की समस्या हमेशा लगी रहती है, हमें Constipation वगैरह फेस करना पड़ता है, तो उससे हमको बाकी बहुत सारी बीमारी हो जाती है। इसलिए आपकी कोशिश रहनी चाहिए कि आपका पेट हमेशा ठीक रहे। अगर पेट ठीक से साफ हो जाता है तो पेट दर्द, जलन, खट्टी डकारें, सिर दर्द, कब्ज और गैस जैसी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। वहीं अगर अपने पेट के प्रति लापरवाही है तो शरीर में कई सारे बीमारियां प्रवेश करते हैं और धीरे-धीरे आप दुर्बल यानी वीक होते जाते हो। पाचन तंत्र को मजबूत रखने के लिए पेट का साफ रहना दोस्तों जरूरी है, वरना शरीर को ठीक से पोषण नहीं मिल पाएगा। स्वस्थ पाचन तंत्र भोजन ग्रहण करने से लेकर मलमूत्र निकासी की प्रक्रिया सुचारू रूप से चलाने में दोस्तों मदद करता है। कहते हैं कि अगर पेट साफ है तो पूरा जो शरीर है वो स्वस्थ रहता है और आपका हर काम करने को मन लगता है और आपको कभी भी वीकनेस नहीं आती। इसके साथ साथ पेट ठीक से साफ होने का मतलब ये है कि पाचन तंत्र मजबूत रहना। सही प्रकार से मलमूत्र की निकासी से शरीर के विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं, जिससे शरीर में ऊर्जा का प्रवाह तेज हो सकता है। दोस्तों, पेट का साफ होना शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी दोस्तों मदद करता है, जिससे शरीर को बीमारियों से लड़ने में मदद मिल सकता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दो टिप्स आज दे रहा हूं जिससे आप अपने आंत को साफ कर सकते हो बढ़िया तरीके से, यानी पेट को साफ कर सकते हो। पहला है दोस्तों गुनगुना पानी, यानी रोजाना सुबह खाली पेट अगर आप एक से दो गिलास गुनगुना पानी पीते हो, इसका जबरदस्त लाभ होता है और लॉन्ग टर्म में आपको इसका फायदा दिखता है। रोजाना गुनगुना पानी का सेवन पेट को साफ करने का काम दोस्तों कर सकता है। नियमित रूप से गर्म पानी का सेवन अगर सुबह सुबह एक से दो गिलास किया जाता है तो आपकी पाचन शक्ति बढ़ जाती है। इसके अलावा यह शरीर से गंदगी को साफ कर प्रतिरक्षा प्रणाली को भी बढ़ाने में मददगार हो सकता है। शोध में यह भी पाया जाता है कि आपका गर्म पानी शरीर के विषाक्त पदार्थ को बाहर निकालने में मदद करता है। इसके साथ ही गर्म पानी आंत में मौजूद खाद्य पदार्थों को तेजी से तोड़ने में मदद करता है, जिससे उन्हें पचाने में दोस्तों आसानी होती है। यानी हर खाना खाने के बाद भी एक गिलास गुनगुना पानी आप ले सकते हो बीस या पच्चीस मिनट छोड़ के, यानी खाना खाने के आधे घंटे के बाद ही आपको लेना चाहिए एक गिलास गुनगुना पानी। दूसरा जो तरीका है दोस्तों वो है आधा चम्मच नींबू का रस, एक या दो चम्मच दोस्तों शहद, छोटे चम्मच में शहद लेना है, एक चुटकी दोस्तों नमक।
आप अगर ब्लैक सॉल्ट ले लो तो और बढ़िया। एक गिलास गुनगुना पानी, इसका इस्तेमाल दोस्तों कैसे करोगे? एक गिलास गुनगुने पानी में आधी चम्मच नींबू का रस मिला लें। इस मिश्रण में एक चुटकी नमक डाल दें, उसके साथ साथ आपका शहद एक या दो चम्मच छोटे चम्मच में मिला लें। रोजाना सुबह इस मिश्रण को सेवन करना चाहिए। इससे आपको दोस्तों बहुत सारे लाभ होंगे। नींबू में कई प्रकार के गुण होते हैं जो पेट को साफ करने में मददगार हो सकता है। शोध के अनुसार नींबू में पाया जाने वाला एसिड पेट से मल को साफ करने में मददगार साबित होता है। साथ ही कब्ज की समस्या से राहत दिलाने का भी दोस्तों काम करता है। इसके अलावा शोध में ये भी पाया जाता है कि नींबू का उपयोग उसमें पाए जाने वाले विटामिन सी और फ्लेवोनाइड्स के कारण डिटॉक्सिफिकेशन आपका बहुत तेजी से और बहुत बेहतर ढंग से होता है। शहद का इस्तेमाल दोस्तों आंतों के बैक्टीरियल संतुलन को बनाए रखने के लिए दोस्तों किया जाता है, जिससे सही पाचन की क्षमता दोस्तों बढ़ती है और आपका जो कहते हैं हजम करने की क्षमता दोस्तों बहुत बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये जो आपको दो टिप्स दिया हूँ, इसका आपको इस्तेमाल करनी है। जो पहला वाला हुआ कि आपको गुनगुना पानी या ल्यूकवार्म वाटर आपको लेना है सुबह सुबह एक से दो ग्लास, कम से कम आदत बनाएंगे तो दो ग्लास तक आराम से आप पी लोगे। उसके साथ साथ आपको जो दूसरा प्रयोग मैंने बताया, आधा चम्मच नींबू का रस और एक या दो चम्मच शहद वाली जो फार्मूला, उसमें एक चुटकी नमक एक गिलास पानी में डाल के लेना है। ये भी दोस्तों आप कर सकते हो। तो दोनों अल्टरनेटिव आपके पास है, चाहे आप सिर्फ गुनगुना पानी आप सुबह सुबह दो गिलास पिए या फिर इस तरीके का भी प्रयोग कर सकते हैं जो अभी मैंने आपसे शेयर किया, शहद और नींबू वाली फार्मूला। जो आपको अच्छा लगता है, जो आपको सूट करता है दोस्तों वो आप करें, लगातार करें तो आपको दोस्तों लाभ होगा ही होगा। इस तरीके का दोस्तों हजारों टिप्स मैं अपनी किताब my health in my hand में रखा हूं। आप इसको ऑनलाइन अमेज़न पे मंगाएं, हिंदी या अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज दोस्तों अवेलेबल है। उसका इस्तेमाल करके भी आप घर बैठे स्वयं डॉक्टर बन सकते हो। एक्यूप्रेशर का पूरी नॉलेज है और आपका ayurveda का भी पूरी ज्ञान है, जिससे कि आप अपने किचन का इस्तेमाल करके इस तरीके के छोटे-छोटे आप होम रेमेडीज का इस्तेमाल करके अपने आप को फिट रख सकते हो। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखो, आज के समय में हम हर एक चीज़ को आपका डिजिटलाइजेशन करने पे ध्यान दे रहे हैं, इसलिए आपका हर बीमारी के लिए अलग-अलग पेन ड्राइव तैयार कर रहे हैं, जिसमें आपका पूरा ट्रीटमेंट और ट्रेनिंग, एक्यूप्रेशर कैसे दोगे, एक्यूरेसी के साथ कैसे काम करोगे, वो मैं प्रैक्टिकल करके उसमें सारा दिखाया हूं और वो पेन ड्राइव में लोड कर दिया था। आप अपने कंप्यूटर या अपने टीवी में लगा के उसको देख के भी अपना इलाज कर सकते हो, किताब आपके साथ रहेगा। तो दोनों चीज़ मिला के आप अपना पूरा होम ट्रीटमेंट करें, यहाँ मेरे पास और आने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। चलिए इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप फिट रहोगे, सेहतमंद रहोगे, यही मेरी इच्छा है, यही मेरी मिशन है, जिससे कि हम सारे लोग अस्पताल से बच सकें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।